नमस्कार, मैं आपका अपना लोकवाणी न्यूज़ चैनल से नीरज गुप्ता बागपत। आज हमारे साथ जो महिला सशक्तिकरण साथ में हैं, वो किसी पहचान की मोहताज नहीं है। आपको बता दें कि समाज के भिन्न भिन्न कार्यों में समय समय पर वो हर समय उपस्थित रहती हैं और अक्सर उनको सामाजिक कार्यों में देखा गया है। नमस्कार।
नमस्कार, मैं डॉक्टर शालिनी राकेश।
जी मैम, प्रदेश के जो कार्यकाल अभी चार साल पूरे हुए हैं उत्तर प्रदेश सरकार के, उसको लेकर के आपका क्या कहना है?
हम्म। प्रदेश में जो यूपी है वो मुझे चार साल में बदहाल दिखाई देती है। आ, हमारे योगी जी ने अभी तक जो किया है वह सिर्फ राम राम जपना और अखिलेश का काम अपना, उन्होंने यह करके दिखाया है। सिर्फ उनके कर किए हुए कामों के फीते काटे गए हैं, उन्होंने अपना काम आज तक एक भी नहीं किया है। मुझे ये समझ में नहीं आता है कि मुख्यमंत्री के पास देश का और ये जो प्रदेश है इसके लिए समय क्यों नहीं है। वह सिर्फ बड़ी-बड़ी बातें करते हैं, हम लोगों को धर्म के नाम पर लड़वा करके रखना चाहते हैं। प्रदेश में महिलाओं का बुरा हाल है, बदहाल है, महंगाई चरम पर है। इसमें आप देखेंगे कि सारे के सारे जो गुंडे हैं वो आज के समय में बेलगाम हो चुके हैं। प्रदेश के अंदर त्राही त्राही मची हुई है और हमारे जो मुख्यमंत्री जी हैं उन्होंने सिर्फ कभी वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया अयोध्या में दिए जला करके, कभी उन्होंने कन्याओं को भोजन करा करके, बस इससे अलग उन्होंने अभी तक कोई भी कार्य नहीं किया है।
जी।
हमारी एक सलाह भी है कि अभी एक साल बचा हुआ है, हम महिलाएं ही आपको अपनी वोट की ताकत से लेकर के आए थे। प्रदेश में महिला सुरक्षा पर ध्यान दीजिए, महिलाओं के सशक्तिकरण पर ध्यान दीजिए, वरना अगर ये महिलाएं रुष्ट हो जाती हैं तो काली का रूप धारण कर लिया करती हैं।
जैसे कि अभी आपने कहा महिला सशक्तिकरण की बात की आपने, महिला सशक्तिकरण को लेकर के एक मिशन शक्ति कार्यक्रम कराया जा रहा है। ये खाली हमारे जनपद बागपत में ही नहीं बल्कि पूरे प्रदेश के अंदर जो है जोर शोर से कराया जा रहा है।
हम्म।
आप भी देख रहे होंगे कि जगह जगह जो है कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं महिलाओं को सशक्तिकरण बनाने के लिए। चाहे वो सरकार की कोई भी योजना आप ले लीजिए, फ्री सिलाई सेंटर सिलाई सिखाई कोचिंग कराना हो या कोई मतलब उनको लोन दे करके जो है उनका रोजगार सशक्तिकरण बनाना हो, इस तरीके के कार्य किए जा रहे हैं। इसको लेकर के आपका क्या कहना
देखिए, ये जो सरकार है इसे मैं विज्ञापन की सरकार कहती हूँ। ये हम जनता का जो पैसा है वो विज्ञापनों पर खर्च ज़्यादा कर देती है, एडवर्टाइजमेंट बहुत होता है, महिला सशक्तिकरण के नाम पर भी अब एडवर्टाइजमेंट बहुत ज़्यादा हो रहा है, लेकिन धरातल पर कुछ भी दिखाई नहीं देता है।
है? जी।
और जब तक आपको धरातल पर दिखाई नहीं देगा, अगर भाजपा सरकार या कोई भी सरकार अगर महिलाओं को सशक्त करना चाहती है तो सबसे पहले उन्हें आरक्षण दीजिए। हम महिलाएं जो हैं वो पचपन परसेंट हैं, तो हमको आप लोकसभा में, विधानसभा में, हर जगह हमें आरक्षण दिया जाए। हम महिलाएँ संसद में जाकर के अपने लिए कानून खुद बनाने का दम रखती हैं, फिर हमें आप लोगों की तरफ देखना नहीं पड़ेगा। एक महिला ही महिला के बारे में बेहतर सोच सकती है। ये क्या सिलाई सेंटर चला दिए और लोन दे दिए, आप क्या चाहते हो कि हम सिर्फ छोटे मोटे कामों तक सीमित रहे? नहीं, हम महिलाओं के अंदर जितनी ऊर्जा है आप उसको सोच भी नहीं सकते हैं। हम दो पहियों पर अपना काम करते हैं, घर भी चलाते हैं, बाहर का भी काम देखते हैं, समाज के लिए भी काम करते हैं। पुरुषों से दस गुनी शक्ति हम महिलाओं के अंदर होती है। सिर्फ मिशन शक्ति कह देने भर से काम नहीं बनेगा, उसको धरातल पर उतारिए। हमारे लिए छोटे-छोटे काम मत कीजिए कि आपने जो राशन कार्ड होता है उसमें महिला का नाम चला दिया, घर की स्वामी महिला, ये बहलाइए मत हमें, हमें बहलाने की आवश्यकता नहीं है। हम लोग पढ़े लिखे हैं, हम समझते हैं। हमें आप नौकरियों में आरक्षण दीजिए, आप हमें संसद में आरक्षण दीजिए, आप हमें ग्राम पंचायत में आरक्षण दीजिए, हर जगह हमें आरक्षण दीजिए। हम महिलाएँ संसद तक जाना जानती हैं।
अभी आपने महिला को मजबूत होने की बात कही है, एक महिला होने के नाते। आप ये बताइए, आप आरक्षण की बात कर रही हैं, आरक्षण से अ, क्या लगता है जब महिला इतनी मजबूत है तो उसको आरक्षण की क्या आवश्यकता है? ये तो एक बड़ा सवाल बताइए।
आप ये देखिए कि जितनी भी सीटें दी जाती हैं वो अधिकतर पुरुष होते हैं, उसके अंदर अगर आप देखेंगे तो बहुत कम महिलाएँ होती हैं।
हम्म।
तो फिर महिलाएँ जो हैं जब वो संसद तक जाएँगी नहीं, संसद के अंदर कानून बनते हैं, महिलाओं को तो वहीं पर रोक दिया जाता है। अगर हम संसद के अंदर जाएँगे तभी तो हम अपने लिए कानून बना पाएंगे।
आप इस बात को किस तरीके से कह रही हैं? संसद में क्या सुषमा स्वराज रही, स्वर्गीय सुषमा स्वराज थी, बहुत प्रवक्ता थी, वो भी रही हैं, और क्या नाम है स्मृति ईरानी या आप मायावती या मतलब किसी का भी नाम ले लीजिए, प्रियंका यादव जो है वो भी हैं, और किसी का भी नाम ले लीजिए, ये सब लोग संसद के ही तो हैं सब।
हम्म। हम्म। ये कितने हैं? ये मुट्ठी भर लोग हैं। आप पुरुषों की संख्या देखिए और महिलाओं की संख्या देखिए, क्यों महिलाओं को आरक्षण नहीं दिया जाता? मैं तो कहती हूँ जाति के आधार पर आरक्षण ना दे करके आप ये इस चीज़ पर आरक्षण दीजिए कि पुरुष आरक्षण है, महिला आरक्षण है, महिलाओं को बराबर लाइए। एक तरफ तो आप ढोल पीट रहे हैं कि नहीं महिला और हम उनको बराबर समझ रहे हैं, दूसरी तरफ महिला घर के अंदर है। आप पुरुषों को क्यों नहीं दे रहे हैं सिलाई सेंटर?
हम्म।
दीजिए उनको सिलाई सेंटर, उन्हें सिखाइए सिलाई सेंटर, उनको दीजिए छोटे छोटे लोन। महिलाओं को आप दूसरी जगह लेकर के जाइए। हमने तो ऐसे भी देश चुने हैं जहाँ की संसद में महिलाएं महिलाएं ज़्यादा हैं।
हम्म।
तो महिला के अंदर गवर्न करने की जो शक्ति है वो सबसे अच्छी होती है। अगर देश की सबसे अच्छी प्रधानमंत्री आज तक हुई है तो वो इंदिरा गांधी हुई है, आयरन लेडी के नाम से जानी जाती है। इस देश की प्रत्येक महिला इंदिरा गांधी है।
आप एक चीज़ बताइए मुझे, यदि महिला रोजगार, महिलाओं को रोजगार मिलेगा, क्योंकि कई बार आप बताइए मुझे इस चीज़ का कि अगर कोई महिला है, इस सरकार ने जो है कला पहचानने का भी काम किया है, मैं आपको बता देता हूँ और आप भी बताना हो सही है या गलत है, कि जैसे आपको अचार बनाना आता है किसी महिला को, तो सरकार ने उसको रोजगार दे करके, लोन करा करके उसका पास उसको जो है एक तरीके से रोजगार के रूप में उसको आगे बढ़ाने का काम किया, फिर भी आपको लगता है कि कहीं ना कहीं महिलाएं कमज़ोर हैं?
हम्म। बिल्कुल लगता है, क्योंकि हमारा जो भारत है उसके अंदर ये संस्कृति रही है पुराने समय से कि महिलाएं जो हैं वो घर के अंदर खाना बनाती थी, अचार डालती थी और सिल सिलाई कढ़ाई का काम किया करती थी। आप तो नया भारत की बात कर रहे हैं, न्यू इंडिया की बातें कर रहे हैं, तो ये तो न्यू इंडिया क्या है, तो वही का वही इंडिया है। अगर आपको न्यू इंडिया बनाना है तो आप ये जो सिलाई सेंटर और अचार और ये जो कलाएं परख रहे हैं, इनकी जगह आप शिक्षा में परखिए। आप देखिए कि कितनी पढ़ी लिखी महिलाएं हैं, वो कितनी जज बन करके बाहर आ रही हैं। आप देखिए कि कितनी की कितनी महिलाएं जो हैं वो स्कूल के अंदर प्रधानाचार्य हैं, डॉक्टर हैं। आप वहाँ पर अगर उनको आगे बढ़ाएंगे तो अच्छा होगा। अगर आप हमें ये छोटे-छोटे सिलाई और कढ़ाई की बात बताते हैं तो कहीं ना कहीं हम महिलाओं को तो दुख होता है। बहुत सारे पुरुष हैं ऐसे जो अनपढ़ हैं, उनको भी करा दीजिए अचार बनाने के, मुरब्बा बनाने के कोर्स कराइए उनको। बहुत सारे बेरोजगार घूम रहे हैं, उनको क्यों नहीं कराते हैं?
क्या आप जानते हैं कि हमारे ही जनपद बागपत से
हम्म।
जो है अजय चौहान, उनकी लड़की आईएएस का एग्ज़ाम, यूपीएससी का एग्ज़ाम क्लियर करके आईएएस बनी है, और अभी पीसीएस के तीन लड़कियों ने लगातार जनपद बागपत की जो लोहारा गांव की इस तरह से थी, इन्होंने जो है पीसीएस का एग्ज़ाम क्लियर किया है।
हम्म। हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल बनिए। हाँ हाँ। हम्म हम्म।
फिर भी आपको लगता है कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई
इसीलिए इसीलिए मैं ये कह रही हूँ कि हम बेटियाँ सारा काम करने के बावजूद लड़कों से आगे निकल रही हैं, तो सरकार को हमें आगे संसद में भी लाना चाहिए, ये मैं बोल रही हूँ। क्योंकि हम महिलाएं जो हैं वो कोई भी कार्य आज भी हम घर के स्वामी से पूछ कर के काम किया जाता है। अगर महिला खुद स्वामित्व ग्रहण करेगी, वो खुद अपना संसद के अंदर होगी या विधानसभा के अंदर होगी, तो ये हमारे लिए ज़्यादा बेहतर होगा। सिर्फ अचार और मुरब्बा बनाना हमारे लिए बेहतर नहीं है।
आपको नहीं लगता कि आरक्षण की जो बात आपने कही थी वो योग्यता के आधार पर होना चाहिए?
देखिए, योग्यता के आधार पर भी होना चाहिए, लेकिन आप ये देखिए ना कि अगर आप महिला और पुरुष को बराबर करना चाहते हैं तो अगर आप किसी भी बैंक में, आप कहीं किसी भी संस्थान में चले जाइए तो आपको पुरुषों की संख्या ज़्यादा मिलेगी, महिलाओं की संख्या कम मिलेगी।
हम्म।
आप उस संख्या को बराबर करने की बातें क्यों नहीं करते हैं? आप उस संख्या को बराबर कीजिए ना। आप अगर उस संख्या को बराबर करेंगे तो देश कहीं आगे जाएगा। मैं इसलिए इस बात की तरफदारी करती हूँ कि महिलाओं को आगे लाना चाहिए। जब तक महिला आगे नहीं आएंगी, जो आज हम महिलाएं कर रही हैं वो अपने दम पर कर रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं तो अपने दम पर कर रहे हैं, हम आगे निकल रहे हैं। लेकिन सरकार की तरफ से अगर हमें थोड़ा सा सहारा हो कि नहीं ये एस सी एस टी का आरक्षण हो गया, ये ओ बी सी का आरक्षण हो गया, या ये अब ये एक और चीज़ चली है कि आप पिछले दरवाजे से ले लेते हैं, लोकसभा जो अध्यक्ष हैं उनकी बेटी ने तो एग्ज़ाम भी नहीं दिया, आप तो मुझे पीसीएस आईसीएस बता रहे हैं, उस उस बच्ची ने तो एग्ज़ाम भी नहीं दिया, लेकिन वो तो पीछे के बैकडोर एंट्री हो गई उसकी। ऐसा आरक्षण नहीं हो, कह रहे हैं हम, ये आरक्षण गलत है। इस तरह का आरक्षण तो बंद कीजिए। बच्चों को पढ़ाई के अंदर सब बराबर हैं, उनको जिसमें जितनी योग्यता होगी उसको काम करने दीजिए, लेकिन महिलाओं को अगर आप वास्तव में आगे लाना चाहते हैं तो आप उनको संसद विधानसभा के अंदर जगह दीजिए। नहीं आप आरक्षण ऐसा करेंगे उसके अंदर, क्योंकि एक बार हमें आवश्यकता है। वैसे तो अगर आप नहीं करेंगे तो धीरे-धीरे हम अपना रास्ता बनाना जानते हैं, क्योंकि हम महिलाएँ वही हैं जो घर की चार दीवारी के अंदर होती थी, घूंघट ओढ़ करके रहती थी, लेकिन आज हमने अपनी योग्यता के बल पर आज हम अंतरिक्ष तक जा पहुँची हैं।
तो आप साफ साफ कह रहे हैं कि कहीं ना कहीं सरकार में महिला की चाहे सुरक्षा हो, चाहे महिला का सशक्तिकरण हो, जो जो भी चीज़ें हैं वो महिलाओं को एक तरह से इक्वल नहीं देखा जा रहा है, कहीं ना कहीं भेदभाव की अभी भी समस्या बनी है। क्या यही कहना है ना आपका?
देखिए, भेदभाव तो हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि आज की जो परिस्थिति उत्तर प्रदेश की है उसके अंदर बेटी को पढ़ाने में भी दिक्कतें आने लगी हैं। यहाँ पर आप दिन प्रतिदिन देखते जाइए, रेप की घटनाएँ में बढ़ोतरी हुई है। जब रेप की घटनाओं के अंदर बढ़ोतरी हो रही है तो कौन बाप अपनी बेटी को चाहेगा कि मैं उसको अच्छे कॉलेज में भेज दूँ या मैं उसको हॉस्टल में रख दूँ। जब भी बेटी घर से बाहर होती है तो उसकी माँ या बाप उसकी चिंता में खड़े होते हैं। आजकल बहुत सारे लोगों ने अपनी बेटियों को दोबारा से प्राइवेट एग्ज़ाम देना पसंद कर रहे हैं बनिस्बत रेगुलर एग्ज़ाम दिलाने के। तो अगर आप सुरक्षा व्यवस्था नहीं दे पा रहे हैं तो एक तो यही कारण हो जाएगा कि हम महिलाएँ आगे नहीं बढ़ पाएंगी।
सरकार, मुख्यमंत्री जी ने खुद आकर के भी हाथरस की जो घटना हुई थी या जो अन्य आपने अभी रेप की घटनाएँ बताई है, संगीन घटनाएँ बताई है, इनको लेकर के साफ साफ प्रशासन ने तत्काल प्रभाव से कार्रवाई करते हुए और सीधा मुख्यमंत्री जी ने ये कहा है कि अपराधियों को या तो अपना अपराध जुर्म छोड़ना पड़ेगा और नहीं तो सीधा उड़ा दिया जाएगा, ये सब कहना है। इसके बाद भी आपको लगता है कि कहीं ना कहीं कमी कर रहे हैं सुरक्षा व्यवस्था?
देखिए, हम दिन प्रतिदिन देखते रहते हैं कि भाजपा के खुद के नेता की जो सीढ़ियां हैं वो आती रहती हैं। जब भाजपा के नेता ही महिलाओं का शोषण कर रहे हैं, अगर आपको याद हो तो मुजफ्फरपुर कांड, देवरिया कांड जो हुआ था उसके अंदर कौन था? अगर आपका बिहार के अंदर शराबबंदी में कोई भी घोटाले में मिला तो उसके अंदर कौन मिला? तो सबसे पहले हमें स्वयं में सुधार करना पड़ेगा। जब तक आप अपने जो एमएलए हैं, आपके जो सांसद हैं, आपके जो कार्यकर्ता हैं, आप उनसे महिलाओं को शोषण को नहीं रुकवा पा रहे हैं तो आप कैसे उम्मीद करते हैं कि आप आगे के रास्ते बिल्कुल क्लियर कर देंगे? आपके बहुत सारे जो मंत्री हैं वो महिलाओं के साथ दिख जाते हैं, तो ऐसा तो नहीं होना चाहिए। सबसे पहले आपको खुद मिसाल पेश करनी होगी, तब हम ये कह पाएंगे कि नहीं, हमारी जो भाजपा सरकार है उसने जो बोला था कि नारी के सम्मान में भाजपा मैदान में, तभी वो सार्थक होगा।
हम्म।
अभी वो सार्थक नहीं दिखाई देता है। ये सरकार सिर्फ नारों की सरकार है, विज्ञापनों की सरकार है, बातें बहुत बड़ी-बड़ी करते हैं, लेकिन महिला सुरक्षा में ज़ीरो है। आप ये देखेंगे कि जो सरकारी डेटा है, ये मैं नहीं कह रही हूँ, जो सरकारी डेटा है उसके अंदर आज उत्तर प्रदेश क्राइम में नंबर वन पर पहुँच गया है। इसको आप कैसे नकार सकते हैं? जब आप इसको नहीं नकार सकते हैं तो आप कैसे कह सकते हैं कि आपने महिलाओं की स्थिति बहुत अच्छी की है? आपने महिलाओं के लिए सिलेंडर दिए थे, आप देख लीजिए घरों के अंदर खाली पड़े हुए हैं। कहाँ आपने सोचा महिलाओं के लिए? कहाँ आप विद्या कन्या धन दे रहे हैं? कहाँ आप पेंशन दे रहे हैं? कहाँ आप बेटियों को लैपटॉप दे रहे हैं? आपने तो सारी की सारी जो योजनाएं हैं वो बंद कर दी हैं। अभी जब कोरोना काल चला था, हर बच्चा घर के अंदर पढ़ रहा था, आपने लैपटॉप योजना बंद करके आपने किसका भला किया? किसी का नहीं। आपने सिर्फ अपने पैसे बचाए। अगर आपने पुरानी सरकार की बात को, जो लैपटॉप योजना थी उसको चालू रखते तो आज बहुत फ़ायदा होता। एक और 1090 थी, उसके अंदर क्या होता था, जो 100 डायल है वह सीधा लखनऊ से लिंक था, कॉल करते थे सीधा लखनऊ जाते थे। आपने उसको थाने से जोड़ दिया, वहीं से अपराध बढ़ने शुरू हो गए। क्यों जोड़ा आपने थाने से? थाने से जोड़ने की उसको आवश्यकता नहीं थी, आपको उसको थाने से नहीं जोड़ना चाहिए था, सीधे लखनऊ से ही होना चाहिए था, तभी वो बेहतर वो होती। आपने सिर्फ क्या किया, आपने हंड्रेड को दूसरा बदल दिया, उसका वन ज़ीरो नाइन ज़ीरो का कोई और नंबर कर दिया। सिर्फ नंबर बदल देने से, नाम बदल देने से या आपस में जो मतभेद है वो कर देने से सरकार नहीं चलती है। आपको सरकार चलाने के लिए सबको साथ लेकर के चलना पड़ेगा। सिर्फ ये नारा बोल देना कि सबका साथ और सबका विकास, ऐसा नहीं होता है। हमें तो लगता है सिर्फ विकास भाजपा का हुआ है। अगर चार साल के अंदर मैं देखती हूँ तो हाँ, भाजपा ने अपने कार्यालय बड़े अच्छे अच्छे बना लिए। मेरे शहर बागपत में भी भाजपा का कार्यालय बना हुआ है, बाकी तो मुझे कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। अगर कुछ हो तो आप बता दीजिए, हम तो खुलेआम कहते हैं कि भाजपा के पाँच काम गिना दीजिए।